Hello guys, welcome back to my channel. और ये रात का समय है, यहाँ पे मैं बना रही हूँ थ्री के जी फ़िश। जो मेरी ड्यूटी थी थ्री के जी फ़िश बनाने का। तो ये शादी के दो या तीन दिन बाद ये फ़िश बनता है। ये हम लोग बोलते हैं शुभ करना। तो जब शादी ब्याह का घर होता है ना, तो जब शादी वादी सारा संपन्न हो जाता है ना, तो फिर ये हम लोग फ़िश वगैरह बना के शुभ करते हैं। तो एक साइड बन रहा है फ़िश और दूसरे साइड इलेवन के जी चिकन बन रहा है, जो जेंट्स वगैरह खाएंगे। और शुभ करने के लिए सिर्फ थ्री के जी फ़िश बन रहा है। यानी गांव के जितने भी लड़के हैं और घर के लोग हैं जो खाने वाले हैं, वो लोग खाएंगे। तो यहाँ पे मेरी ड्यूटी थी फ़िश बनाना, तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ। इसकी शॉर्ट्स वीडियो मैंने अपलोड की थी, तो आपने नहीं देखी तो प्लीज़ देख लेना। और फ़िश की रेसिपी तो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है। तो ये बरारी फ़िश है, गांव में बहुत ज़्यादा फेमस है। और प्लीज़ मेरे नॉइज़ को इग्नोर करना, क्योंकि मेरा गला काफ़ी ज़्यादा बैठा हुआ है और बहुत ज़्यादा दर्द दे रहा है, तो हो सकता है मुझे डॉक्टर के पास भी जाना पड़े। तो बस कुछ नहीं, शादी के बाद का कुछ बीच में मैंने कुछ भी शूट नहीं किया, डायरेक्ट ये दो तीन दिन बाद मैंने वीडियो शूट की है। तो यहाँ पे देखिए भौरी भी लग रहा था, मतलब उसको लिट्टी बोलते हैं बहुत लोग। और यहाँ पे देखिए मेरी फ़िश कड़ी भी रेडी है। तो चलिए ये सब करने के बाद से मैं आपको मिलती हूँ मॉर्निंग में। Bye bye.
Guys, good morning. अरे मेरी बुआ जा रहे bhagalpur है ना?
हाँ हाँ।
हाँ हाँ ना, नहाने पूजा चढ़ाने।
नहाने पूजा चढ़ाने। हाँ।
हाँ, नहाइया तो झरिया बरवा। तो अभी हम लोग जा रहे हैं bhagalpur कढ़ाई चढ़ाने। सब लोग शावर ले चुके हैं, मतलब नहा चुके हैं, मैं भी नहा चुकी हूँ। तो कुछ लोग वहाँ पर नहाएंगे, बट मुझे वहाँ नहाना अच्छा नहीं लगता। और यहाँ पे इतने सारे बंदर आ रहे हैं ना, इतना परेशान कर रहे हैं। मैंने शॉर्ट्स में डाला है कितने सारे बंदर आ रहे जा रहे हैं। तो फिर अभी हम लोग बस आज bhagalpur जा रहे हैं और कल कल रुकेंगे, फिर परसों हम लोग बॉम्बे के लिए निकल जाएंगे। तो चलिए अभी मैं जाऊंगी तो bhagalpur का सब दिखाती हूँ, क्योंकि आपने तो दो ब्लॉग में तो ब-, दो बार तो देखा ही है गांव का bhagalpur कैसा होता है, ठीक है। और बड़ी बुआ, बुआ हाय करा हाय। हाँ, ये मेरी बड़ी बुआ, पापा की बड़ी बहन, सबसे बड़ी बहन, अरे सेकंड नंबर है ना। <laughs> तो चलिए अभी फटाफट निकलते हैं, हम लोग रेडी हो गए, खुश भी रेडी है यहाँ पे। हाँ तो चलो फटाफट जाते हैं।
और यहाँ पर देखिए कितने सारे बंदर, मतलब इतने सारे बंदर थे ना कि पता नहीं वो लोग कहाँ से आ रहे हैं। और टेरेस पे वो टेंट लगा हुआ था खाना बनाने का ना, तो उसके वजह से और भी आ रहे थे। मतलब कम से कम नहीं नहीं तो पंद्रह से बीस बंदर थे। और मैं सबको रिकॉर्ड कर रही हूँ। और यहाँ पे भैया चाय पी रहे हैं, मैं दिखा रही हूँ। और कुछ कढ़ाई वढ़ाई चढ़ाए थे तो भैया बोलते हैं मैं पापा से पाँच सौ रुपया लूँगा, बीस रुपया नहीं लूँगा। तो वही बोल रहे पाँच सौ रुपये की बात हुई थी, बीस रुपये की बात नहीं हुई थी। तो वही पापा दे रहे थे तो नहीं ले रहे थे। बाद में फिर बुआ को बुलाया गया और मुझे लगा वॉइस रिकॉर्ड हो रहा है लेकिन नहीं हुआ। तो पापा, बुआ बोल रही है हाँ पाँच सौ रुपये का बात हुआ था। बुआ भी उसी हंसी मजाक में शामिल हो गई। तो पापा को बोलती है हाँ भाई पाँच सौ रुपये का बात हुआ था। तो वहीं पे सब हंसी मजाक चल रहा है। आखिर में भैया ने बीस रुपये ले लिया, क्योंकि वो आटा रहता है ना, तो आटे का कुछ पीठा उठा चढ़ाते। तो यहाँ पे देखिए सब अमरूद तोड़ के खा रहे हैं ये लोग और पूरा सत्यानाश कर रहे हैं। और फाइनली यहाँ पे टेम्पो में कुछ लोग बैठ चुके हैं। अच्छा, जो नहाने वाले हैं वो एक साइड बैठ रहे हैं, जो नहीं नहाए मतलब जो नहाएंगे bhagalpur वो एक साइड बैठे हैं, और जो नहा चुके हैं वो एक साइड बैठेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऊपर पूड़ी वगैरह बचा था ना, तो यहाँ पे भैया मेरे जो बीच वाले भैया है वो इनको पूड़ियाँ खिला रहे। तो ये जो टेबल पे बैठा था बंदर ना, वो बहुत शाना था। वो एक ही बार में ना नीचे पाँच, पाँच छः डाले थे, तो एक ही साथ उसने पाँच उठा लिया और, और किसी को उसने दिया नहीं। तो भैया फिर वापस ऊपर गए और ब्रेड के पैकेट पड़े थे, तो भैया ने क्या किया कि एक एक करके सबको ब्रेड दे रहे। और इन्होंने ना पूरे अमरूद के झाड़ का ना पूरा सत्यानाश कर दिया। मतलब जितने भी अमरूद थे ये लोग ने तोड़ तोड़ के आधा आधा खा के गिरा दिया, क्योंकि मीठे तो थे नहीं, कच्चे कच्चे थे। और ये बंदर तो बहुत अच्छा था, वो हाथ मिला मिला के ना ब्रेड ले रहा था, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। ये लोग मतलब जैसे कि अगर आप इनको परेशान करोगे तो ही आपको परेशान करेंगे, नहीं तो इनको सिर्फ खाने से मतलब होता है, ये आपको ज़्यादा परेशान नहीं करते। मस्त हाथ मिला रहा था तो इत-, सब लोग बहुत ज़्यादा हंस रहे थे, बहुत ज़्यादा कॉमेडी हो रहा था यहाँ पे।
यहाँ पे देखो मंकी, बहुत सारे मंकी आए, सबको खाना खिलाने, यहाँ सब चिल्ला रहे देखो। <laughs> यहाँ पे, यहाँ पेरू के झाड़ पे, और यहाँ पे देखो ऊपर घर के ऊपर कितने सारे बैठे हुए हैं।
मजदूर का पैसा बचाते
कहाँ गया? भाग गया लगता है, सब भाग गए। <laughs> और यहाँ पे देखो ये खुद ही मार रहा है, ये देखो। और एक यहाँ पे अमरूद खा रहा है,
और दिखा किधर का रही और यहाँ पे यहाँ पे कर रही है।
ये देखो, देखो। हम लोग को पेरू नहीं देगा, दे दे, दे दे प्लीज, दे ना बाबू, तोड़ के दे, नया एक पेरू दे, मीठा वाला, मीठा वाला दे दे।
वो लोग से तो तू पा जेबू।
और यहाँ पे बंदर की मस्ती होने के बाद से यहाँ पे didi को बोल रही हूँ थोड़ा सा चाय पिला दो, तो वही, अ, बोल रही है। और बंदर वापस से ना टेरेस पे आ गए थे, क्योंकि वहाँ पे खाना वाना रखा था ना। और यहाँ पे सब लोग जाने की तैयारी कर रहे, तो कुछ लोग कार में बैठ गए थे, कुछ लोग गाड़ी में मतलब टेम्पो में बैठ गए थे, बट, अ, मेरे लिए जगह नहीं था। और ये लोग सब बिना नहाए वाले थे, अ, ये लोग वहाँ पे नहाने वाले थे और मैं तो नहा धो के रेडी थी। तो यहाँ पे सबको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे एक टेम्पो निकल गई है और कुछ, अ, ये लाना था तालपत्री वगैरह नीचे बिछाने के लिए। और साथ में देखिए यहाँ पे मैं निकल गई हूँ और, अ, भाई के साथ बाइक पे हूँ मैं और साहिल, और टेम्पो आगे चल रही है। लेकिन बाइक पे इतनी ज़्यादा ठंड लग रही थी ना कि मतलब क्या बोले। और, अ, जिस दिन हम लोग को निकलना था ना उस दिन तो इतना कुहेसा पड़ रहा था ना कि सामने की मतलब सामने का गाड़ी नहीं दिख रहा था।
बहुत ज़्यादा कुहेसा था। और यहाँ पे फाइनली मैं और साहिल सबसे पहले पहुँचे हैं और भाई जा रहा है अभी अपनी वाइफ को लाने के लिए, क्योंकि वो ला रोड स्टेशन के पास ही उनका घर है तो वो वहाँ से। और यहाँ पे साहिल को बोल रही चल हम लोग चाय पीते हैं तब तक, वो लोग आएँगे तब तक। तो यहाँ पे हमने चाय पिया और अंकल को बोल दिया कि समोसे बना के रखो, सब लोग आ रहे हैं। उसके बाद से हम लोग आ गए और मतलब ये लोग आ गए और जो तालपत्री था ना, जो छपरे पे लगाते हैं प्लास्टिक तो ये नीचे बिछा रहे ताकि सब लोग बैठ पाए क्योंकि बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी था। और यहाँ पे मैं जब भी आती हूँ ना, मुझे इतना अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पे मैं आके ना तो इंस्टा के लिए रील्स वगैरह बनाती हूँ, लेकिन इस बार मैंने एक भी इंस्टा के लिए रील्स वगैरह नहीं बनाया। और शोभा की शादी में और भाई की शादी में जब आई थी तो बहुत बना था और यहाँ पे पापा को ना हमेशा ही ठंडी लगती है, ऐसा लगता है। तो यहाँ पे भगवान के लिए जो पूड़ी और हलवा जो बनता है ना, वो सरसों के तेल में ही बनता है। और यहाँ पे भाभी लोहिया बना रही है आटे का और यहाँ पे फाइनली पूरी बनना चालू हो गया है। तो इस बार मुझे आराम था, मुझे कुछ भी नहीं करना था। तो यहाँ पे हम लोग मस्त वाली में आ गए थे चाय समोसे खाने और बड़ा मज़ा आ रहा था। और यहाँ का जो चाय समोसा है ना, मुझे बहुत ही पर्सनली सच बोलूँ तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पे अंकल ना सबको चाय दे रहे थे ना, तो मैं अपने शॉर्ट्स के लिए वीडियोस बनाने के लिए मैं यहाँ पे जो समोसे का छर्रा रखा था ना, मतलब जो छनौटा बोलते हैं, तो उससे मैं समोसे को पलटी कर रही थी। अंकल को बोली रुको मैं वीडियो बना लेती हूँ, थोड़ा सा मैं आपकी हेल्प भी कर देती हूँ। तब तक पीछे से आंटी बोलती है कि इतना हेल्प करना है तो आ जाओ, दो चार समोसे भर दो और आपकी वीडियो भी बन जाएगी। तो सब लोग इतना हंसने लगे, बड़ा मज़ा आ रहा था लेकिन। और यहाँ पे फाइनली हमारी समोसे समोसे आ गए। और जो इसकी हरी चटनी है ना, ये जो मिर्ची और पता नहीं क्या क्या डालते हैं इसके अंदर, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है यार गरम गरम समोसा खाने पे। और यहाँ पे दीदी पूजा हम लोग सब लोग खा रहे हैं, क्योंकि हम लोग का कुछ भी वहाँ पे काम नहीं था और जिसका भी चढ़ाने वढ़ाने का काम था तो ये लोग का ही था, हम लोग का तो कुछ नहीं था, क्योंकि लास्ट टाइम हमारे घर में था तो हम लोग बहुत ज़्यादा बिजी थे। लेकिन इस टाइम कुछ नहीं था, इस टाइम बस मज़े से खाना था, पीना था और घूमना फिरना था।
अरे उसका पैर पड़ाने को भी तो लेके जा।
और मेरा हमने तो बोटिंग भी की, मतलब नाव में भी बैठे। या यहाँ पे आने के बाद भी फिर से वही हाल, बंदर पुड़िया चढ़ाने नहीं दे रहे थे, सब ले लेके भाग रहे थे।
लोग हम लोग जा रहे हैं बोट में, मेरा भाई चला गया है बोट में, हम भी हम सब जा रहे हैं, सब लड़ लड़ के जा रहे हैं भाग भाग के बोट में।
हम भी। ओ भाई चलो भागो।
शिट यार, उनकी बोट कहाँ निकल गई है मैं आपको दिखाती हूँ, रुको। बोट वहाँ तक चली गई है और हमको वहाँ से फोन कर रहे हैं। हमारी बोट आ रही है और हम लोग बोट में बैठने वाले हैं।
हम लोग खुश बहुत है।
नेहा भी बैठने वाली, सलोनी, साहिल और मैं। और हमारा पोपट हो गया, जब तक हम लोग वापस आना तब तक बोट एक राउंड लगा के आ रही है।
चली गई।
और देखो अभी आ रही है दीदी कैसे बैठी है, एकदम फैल के बैठी है। क्या है वो एक नहीं, एक के साथ चार को लेके घूमती है, जैसे खुद ही वो चार में है, है ना?
हंस रही है पूरा।
और हंस भी रही है।
इधर से कब आता
देखो अंधेरा आ रहा है यहाँ पे। बोट नहीं है क्योंकि वो चार के जगह पे तो अकेले बैठी है।
हमारे लिए जगह है या नहीं? उनको उतारे। हमें क्या करना चाहिए? हम उनको उतार सकते हैं धक्का दे? आप हमें कमेंट करके बताएँ।
इधर बताना क्या करे उनको।
हम
यहाँ बोट आ गई है, अभी मैं बोट में बैठने जा रही हूँ। गिरी तो नो भर चुक, सब राम भरोसे।
आराम से।
दीदी उठ, दीदी को देखो डबल डेकर कैसे उठ रही है। दे आराम से उठ, उठ जल्दी उठ। ए, हिला। मैं बोट पे बैठ गई हूँ।
मैं चलूं।
हाँ चलना, बीच में बैठो, बीच में।
ए, इसको ए, ए, चल।
अखिलेश
ए,
चल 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 बाहर चल।
नहीं यार डोले। हम लोग नाव में बैठ चुके हैं यहाँ पे। फाइनली हमारी नाव जा रही है बीच नदी में।
मत उड़ाना खुश यार, कब से उड़ा रहा है।
क्यों कर रहे हैं कुछ ले रही है?
क्यों पे आग में गया?
हाँ, दो मिनट, वन टू थ्री स्टार्ट। हो गया।
बस देखिए हम लोग सब बोट पे हैं और नदी के बीच में हैं हम लोग सब जन। यहाँ पे
मेरा एक ऐसे
वीडियोस है, क्या फोटो ले सबको फोटो। इधर जान हमारा जिन जिंदगी जहाँ लगी हुई है यहाँ। हम लोग तो नहा के आए थे।
छुप जा रहे हो आप। नहीं बड़ी।
कितना ए!
ए वो देख डॉल्फिन, उधर डॉल्फिन आया था।
डॉल्फिन कहाँ से आ गया भाई?
है इसमें डॉल्फिन, तेरे को क्या मालूम?
इसमें है, है, है।
तेरे को दिखाता हूँ।
इसमें
है
हाँ तेरे को
हाँ गंगा में है।
गंगेटिक, गंगेटिक डॉल्फिन
दिखाता हूँ मैं।
गंगा।
से।
और फाइनली हमारा बोटिंग वगैरह <laughs> करने के बाद से यहाँ पे पूड़ी हलवा सबको सर्व किया जा रहा है खाने के लिए। और सच बोलूँ तो पता नहीं प्रसाद कैसे भी बनाओ ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा यमी लगता है। अगर यही चीज़ हम घर में बनाएँगे ना तो उतनी टेस्टी नहीं बनती है। और प्रसाद वगैरह खाने के बाद से अब सब लोग जैसे आए थे वैसे ही जाएँगे, लेकिन जैसे आए थे वैसे बाकी लोग जाएँगे, मैं कि मैं और दीदी नहीं जाएँगे। दीदी कार में आई थी तो दीदी टेम्पो में बैठ गई, तो दीदी की जगह पर कार में दो जन को और बिठा दिया और मैं भी टेम्पो में आ गई और बहुत मज़ा आया। ब्लॉग आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। Bye bye, take care, love you all. और सारे ब्लॉग को आप ऐसे ही प्यार देते रहिए। Bye bye, take care.